ये हैं बोलते पन्ने और आप देख रहे हैं रिपोर्टर की डाइरी शालनी वाचपेई के साथ आज मैं फिर आज़र हूँ कुछ किस्सों के साथ चार साल पुरानी बात है हमारे एक कॉलेग थे तो उनकी एक तकलीफ थी वो हमेशा इस बात को लेकर कहा करते थे पता नहीं लोगों को क्या दिक्कत है वो जब भी मुझसे मिलते हैं चाहें वो ब्रेकफास के टाइम पर मिले या लंज के सुबा आठ बजे भी मिलते हैं तो कहते हैं और क्या हाल है बिर्यानी खाके आये होगे तुम तो लंच के टाइम मिलेंगे तब भी कहेंगे ओरे तुम्हें क्यों schöne अच्छा लगेगा यहां गा तुम तो बिर्यानी खाकी आए होगे तुम्हें केंटीन का थोड़ी लगे तक्लीफ होती थी कि हो लोग क्यों कहते हैं कि हमें हर वक्त बिर्यानी मत्तन यह सब खाता रहता हूं इस मैं भी दाल चावल सब्जी रोटी खाता हूँ कभी कबार ये चीज़े खा सकते हैं हमेशा थोड़ी खाई जाती है एक दूसरी घटना बताती हूँ मैं एक सज्जन के घर गई वो आफसर है रिटायर है तो उनके घर पर गई तो ऐसे मिलना हुआ था बात wonder मिश्रा जी हैं और कांगब के रहने वाले हैं यह उन्होंने बताया कि व कानी कोप्ची के अबरामन है कफीयव चीट हो रहें कि तमाम समाजी मुद्धों पर बाते हुई बात चीत के दौरान उन्होंने तुरंत आवाज दी शाजिया आओ दोकब चाय लेकर आओ बढ़ी आसी तो शाजिया ने अंदर से आवाज दी जी उसके बाद वो चाय लेकर आती है दोकब कदेर उम्र की महिला जिसकी उम्र 45 से 50 के वीच रही होगी सलवार सूच पहने हुए वो आती है और दोकब चाय रखती है पूछती है कि चीनी कितनी चाहिए मैंने का एक चमच चीनी डालती है और उनको बीना चीनी की चाय थमाती है उनको में लगातार देख रही थी मेरा बह कुछू कि आप यहां पर कब से काम कर रही है कि जा कि क्या और भी प्रहरामर परवारों में काम करती है या फिर सिसलेटा को कॉछैनृत नहीं ही है कि टमाम सवाल जहन में आते पूछ नहीं पाते और हर जगे पूछे भी नहीं जा सकते इसके बाद वो चाय रखकर चली जाती हैं फिर मैं चाय पीते हुए भी यह सवाल सोच रही थी और और ही तमाम बते दिमाग में आ रही थी छाय जैसे 맞는 खतम की तुरनट फिर और जाचिक है अवाज दि चाजियां झाऑ हुए फिर लोगयिते हैं उपीस्यवाइं और मिया देती हुए गूति है एक तीसरी घटना बताती हूँ मेरा एक दूर का कजिन है छोटा भाई है वो तब मैं लखनों में रहा करती थी वो मुझसे बोला रात ग्यारा बुजे की फोन आया उसका वो मुझसे कहता है नॉर्मली उसके बाचीत इस तरह से होती है कि देखिए कुछ लोग है ना कि जो हमेशा जगड़ा करते रहते हैं देखिए देश में किस तरह से माहौल खराब हो रहा है इस धर्म के लोग हमेशा जगड़ते रहते हैं देखिए दुनिया में इनकी वज़े से जगड़े हो रहे हैं इतने सारे, महोल खराब हो रहा, यह जहां भी रहते हैं शान्ती से नहीं रहते हैं, इस तरह की बातें वो कहता, अक्सर कहा करता था, और मैं उसे, क्योंकि छोटा था, तो कई बार समझाती थी, कई बार थोड़ करें, सब एक जैसे होते हैं, उसको कई बार बोलती थी, लेकिन हर किसी के सोचने का धन, सबको तो शायद नहीं समझा सकते हैं, तो यह बातें वो हर वक्त कहा करता था, एक दिन उसका रात 11 बजी फोन आया, बोला दी, दिली में मेरी दोस्त को एक्जाम देने जाना है, कु दो दिन उसको रुखना है, एक्जाम देखी, फिर वापस आए, मैंने का ठीके बात करती हूं, देखती हूं कहां पर हो सकता है, क्या है, कौन है बताओ, तो बोला कि मेरी दोस्त है, नाजिया, तुम्हारी दोस्त है, तुम्हारी दोस्त कैसे हो सकती है, तो बोला कि, अरे ट्यादधी दोस्ते है पहुत अच्छी लड़की है और आप उसे मिलेंगी तो आपको भी अच्छा लगे का हभोगी लड़की होगी जो बहुत सारी रटकी अच्छी प्रूच में भूला जब थिया लची होती तुम्हारीं इस में दोस्ते तो बहुत दूसरे धर्म से तुमको बड़ी दिक्कते होती है तो भूला नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है वो तो आप हर बात में आप ये सामाजिक विशयमत लेकर आया करिए इस तरह की चीज नहीं है और मैं भी ऐसा ही हूँ जैसे आप से बात कर रहा हूं तो मैंने का फ बता हैं तीन घटनाओं से ये तो साबित होता है कि हम लोग बेसिकली मुहबबत करते हैं एक दूसरे से किसी भी धर्म के लोग हो किसी भी चाति के लोग हो मैं तो यहीं कहूंगी हर किसी के मन में अपने मिले जुलने वालों के लिए प्यार होता है बस कुछीजी हैं जो अनी कभार मन को बदल देती हैं हमारे जिहन को बदल देती है बस उनी को बदलने की ज़रूबत होती है शुक्रिया